जनगणना को लेकर के काफी लंबे समय से लोग इसको लेकर आंदोलनरत रहे हैं।
अभी तो जातीय जनगणना की बात है, सरना कोड तो भेजा गया है भारत सरकार को, कहाँ भेज रहा है वापस? भेजना चाहिए। अभी उन्नीस सौ बत्तीस भेजे हैं, भेजना चाहिए। अभी सत्ताईस परसेंट आरक्षण भेजे हैं, भेजना चाहिए। <clears throat> हो गया जातीय जनगणना।
दादा, यहाँ पे एक सवाल उठ रहा है, जहाँ तक सरना धर्म कोड की आपने बात की, तो सरना धर्म कोड को लेकर के लगातार salkhanmurmu जो है वो आवाज़ बुलंद कर रहे हैं कि इसमें सरना आदिवासी धर्म कोड क्यों लगाया गया, आदिवासी के पीछे क्या ईसाई और मुसलमानों को बचाने की कोशिश कर रही है सरकार?
देखिए, सालखन जी का आज तो, तो भेंट नहीं हुआ है, अखबार में देखे हैं, क्या है नहीं है जानकारी नहीं है उनके बारे में, विचार हम बात नहीं कर पाएंगे, जानते नहीं उनके बारे में, खाली अखबार में देखते हैं बस।
तो यहाँ पे हमने कई सारे मुद्दों को लेकर चर्चा की। जी
अभी देख लीजिए, पारसनाथ चल गया
जी दादा।
सालखन, सत्रह तारीख से क्या करेगा?
तो ये थे हमारे साथ शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो, जिन्होंने स्पष्ट किया कि जातीय जनगणना झारखंड में तभी हो पाएगी जब केंद्र सरकार की ओर से सरना धर्म कोड 1932 खतियान और 27% ओबीसी आरक्षण को मंजूरी मिलेगी। उनका स्पष्ट कहना है कि तभी जा, जातीय जनगणना जो है वो यहाँ पर हो पाएगी। और सरना धर्म कोड को भी लेकर के उनका कहना है कि इन तमाम चीज़ों को पहले केंद्र सरकार नौवीं सूची में डाले, तब जाकर के झारखंड जातीय जनगणना के लिए तैयार हो पाएगा। आइए अब सुनते हैं इसको लेकर के गिरिडीह विधायक सुदिव्य कुमार सोनू ने क्या कुछ कहा है।
देखिए, पार्टी की जो लाइन होगी मैं तो उसकी ही बात करूंगा, लेकिन व्यक्तिगत तौर पर मेरा यह मानना है कि मैं जातिगत जन-, जनगणना के पक्षधर हूं और मैं ये मानता हूं कि सरकार की योजनाएं, सरकार की नीतियों में आरक्षण, ये तमाम तभी बेहतर तरीके से लागू हो पाएगा जब तक कि जातिगत जनगणना ना हो।
तो आपने यहाँ पर सुदिव्य कुमार सोनू को सुना, उन्होंने स्पष्ट किया कि जो भी जो, जो भी सरकार के अंडर होंगे, जो भी गाइडलाइंस होंगे, उसको देखते हुए यहाँ पर जातीय जनगणना जो है वो ज़रूर यहाँ पे कराई जाएगी। और जिस तरीके से बिहार में आज से जातीय जनगणना शुरू हुई है तो उसको लेकर के भी तमाम चीज़ें देखी जा रही है। जो भी अच्छी पहल दूसरे राज्यों में होंगी उसको देखते हुए भी सरकार कुछ ना कुछ पहल ज़रूर करेगी, चूँकि यहाँ पर भी जातीय जनगणना को लेकर के लगातार आवाज़ बुलंद जो है अलग-अलग लोग करते हुए आ रहे हैं। तो इन तमाम चीज़ों को लेकर के तैयारी ज़रूर करेगी सरकार और बहुत जल्द झारखंड में भी जातीय जनगणना ज़रूर होगी। तब तक के लिए बने रहिए Reporter Post के साथ। मैं पूजा, नमस्कार।